राज्यपाल अनुसुईया उइके ने विद्यार्थियों से नवाचार करने का आग्रह करते हुए कहा कि आप ऐसा शोध करें जो किसान और आमजनों का जीवन बेहतर करने में मददगार हो। एक निजी विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह को संबोधित करते हुए उन्होंने ये बात कही। इस मौके पर राज्यपाल ने मेधावी विद्यार्थियों को स्वर्ण पदक और उपाधियाँ प्रदान की। साथ ही कुछ शोधार्थियों को इस दीक्षांत समारोह में डीलिट की उपाधि भी दी गई। राज्यपाल ने इस अवसर पर कहा कि जो हम ज्ञान अर्जन करते हैं, विचार ग्रहण करते हैं, वो गतिशील और निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। उसे हमेशा अपडेट करने की जरूरत पड़ती है। ये तभी संभव है कि जो हमने शिक्षा ग्रहण की है उसके अनुकूल क्षेत्र में हम निरंतर कार्य करते रहें। राज्यपाल ने कहा कि आज हमारे सामने कोरोना के साथ साथ कई अन्य बीमारियों का खतरा भी बना हुआ है। कुछ समय पहले कोरोना के कारण भयावह स्थिति थी, परंतु हमारे वैज्ञानिकों ने इस चुनौती को स्वीकारा और महामारी से लड़ने के लिए हमारे देश में ही वैक्सीन विकसित की गई। इस अवसर पर छत्तीसगढ़ निजी विश्वविद्यालय विनियामक आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर शिववरण शुक्ल तथा कई शिक्षाविद और गणमान्य नागरिक उपस्थित थे।